कहीं आप भी तो टू व्हीलर पर अपनी गोद में बच्चे को लेकर तो नहीं जा रहे हैं ना, क्योंकि यह भी अब ट्रिपलिंग सवारी के अंदर ही आएगा। अमेंडेड Motor Vehicle Act के अंडर बाइक को टू व्हीलर ही माना गया है, मतलब इस पर दो ही लोगों की सवारी मान्य है और अगर इससे ज़्यादा कोई भी व्यक्ति सवारी करता है तो उसे तीसरी सवारी में गिना जाएगा। आइए आपका थोड़ा सा ध्यान लेकर चलते हैं केंद्र सरकार के कुछ नियमों की तरफ। वैसे तो जहाँ तक हम देखते आए हैं वहाँ तक चाहे बस हो या ट्रेन हो या फिर फिल्म थिएटर, कम से कम तीन से पाँच साल तक के बच्चे का या तो टिकट नहीं लगता या फिर लगता भी है तो आधा। आपको बता दें कि Ministry of Railways had also revised its child fare rules on April two thousand sixteen, जिसके अंडर पाँच साल से कम उम्र के बच्चे फ्री में सफ़र कर सकते हैं। इसके साथ ही मूवी थिएटर्स में तीन साल तक के बच्चे पर कोई टिकट नहीं लगता। तो फिर इस नए एक्ट के अंदर बच्चे को गोद में बैठाने पर चालान क्यों? वो भी सौ या पाँच सौ रुपये नहीं, सीधा दो हज़ार रुपये। इंडिया में जितने व्हीकल हमें रोड्स पर चलते दिखाई देते हैं उनमें से दो तिहाई तो टू व्हीलर ही होते हैं। बाइक मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज का कहना है कि वे ऐसी बाइक बनाते हैं जो कि दो सौ से तीन सौ किलो तक का वजन उठा सकती हैं। But what our new Motor Vehicle Act says is that कि आप दो से ऊपर कोई भी सवारी के साथ बाइक पर ट्रैवल नहीं कर सकते और अगर बैठते हैं तो तैयार रहिए दो हज़ार के चालान कटवाने के लिए। दिल्ली Traffic Police commissioner Kannan Jagdish ने बताया कि नई एक्ट के मुताबिक बच्चों को लेकर कोई गाइडलाइंस नहीं दी गई हैं, इसलिए अब इन्हें भी तीसरी सवारी ही माना जाएगा। मगर हम आपसे पूछते हैं कि क्या यह जुर्माना लगाना सही है? क्या परिवार के दो लोग के साथ बच्चे को गोद में लेकर जाना अपराध है? क्या इसके लिए प्रशासन कोई एज लिमिट डिफाइन नहीं कर सकता? कोई ऐसा प्रावधान जिसे लेकर हम बच्चे को साथ में ले जाने में असुविधा महसूस ना करें, जिसे लेकर हमें हमारी जेब ढीली होने का खतरा ना हो, क्योंकि किसी भी आम आदमी के लिए इतना भारी चालान देना कोई सहज बात नहीं है। हमें अपने विचार नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। इसी के साथ मैं मोनाली इजाज़त लेती हूँ आप सभी से। बने रहिए हमारे चैनल Since independence के साथ। हमारी वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और क्विक अपडेट्स के लिए बेल आइकन को भी टैप करें।